बिना चीनी, बिना चासनी, बिना मिसरी और बिना गोड के नवरात या वरत स्पेशल आज हम बनाएंगे फलाहारी खेर जिसे बनाना जितना असाने खाने में ये कहीं ज़्यादा स्वादिश लगने वाले हैं तो चलिए इसकी रेसेपी देख लेते हैं इसके लिए हम लेगे एक बरतन, यहां मैंने इसमें तीन ते चार चमच पानी डाल दी हूँ और अब हम इसमें डालेगे दूद, दूद आप कोई सा भी गाय या फिर पैकेट वाला यूज़ कर सकते हैं यहां मैं पैकेट वाला यूज़ कर रही हूँ और इस टैम पे गैस का फ्रेम यहां मैंने आफ रखा है तो अब हम क्या करेंगे दूद डाल कर गैस का फ्रेम आउन कर देंगे और दूद को हम मीडियम फ्रेम पे अच्छे से गरम होने देंगे या बॉयल होने देंगे और जब तक दूद हमारा गरम हो रहा है तब तक हम चावल ले लेते हैं यहां मैं वरत वाले सामबा चावल का यूज़ कर रही हूँ यहां मैंने हाफ कटोरी या चार बड़े चम में चावल ली हूँ चावल को हम इस तरह के से कटोरी में डाल कर पानी से एक से दो बार धू लेंगे जिससे इस पे लगा सारा धूल और गर्दा अच्छे से धूल जाएगी और अब आप देख सकते हैं हमारा धूद भी अच्छे से बॉयल हो गया है तो हम क्या करेंगे इसमें फ्लेवर के लिए एक इलैची देंगे अगर आपको पसंद दे तो आप जरू टाले नहीं तो आप इसे स्कीप भी कर सकते हैं और चावल भी हमारा पाँच मिनट अच्छे से धूने के बाद सोख हो गया है तो हम क्या करेंगे गर्ब दूद में हम सारे चावल को चमच से इस तरीके से डाल देंगे और इस टेंग पर भी गैस का फ्लेम मेडियम ही रखेंगे और अब हम गैस का फ्लेम पाँच से 10 से के लिए हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम चावल को अच्छे से दूद में मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम करके हम इसे अच्छे से पका लेंगे जिससे तले में चावल चिपकेना और इस तरीके से आप अगर खीर बनाएंगे वरत वाले तो आपके खीर बिल्कुल पर्फिक्ट बनेगी और अब आप देख सकते हैं दूद में बहुत अच्छा सा बॉयल आ रहा है तो हम इसे बीच बीच में इस तरीके से चलाते रहेंगे जिससे ये तले में बिल्कुल लगेगी नहीं और गैस का फ्लेम स्लो करके हम इसे ढग करके मेडियम फ्लेम पे पांच मिनट के लिए पकने देंगे पांच मिनट हो गए है और आप देख सकते हैं हमारा चावल काफी अच्छे से दूद में पक गई है तो हम क्या करेंगे इसे चेक कर लेंगे और मुझे लगता है अभी ये और दो से तीन मिनट पकेगी तब अच्छे से हमारे खेर बन के तयार हो जाएगी और यहां मैंने ढख करके इसे दो से तीन मिनट के लिए और पकने दिया था और अब आप देख सकते हैं दूद काफी गाढ़ा भी हो गई है और दूद में चावल बहुत अच्छे से पक गई है तो आइश टेम भी क्या करेंगे गैस का फ्लेम आफ कर देंगे और यहां मैंने अलग से दूद गरब करके रखी दी तो हम इसमें चार से पाच चमच दूद डालेंगे दूद डालकर हम फिर से इसे अच्छे से खीर में मिक्स कर लेंगे और यहां अब हम इसमें मीठे के लिए प्रशाद में चड़ाई जाने वाला बतासा लेंगे यह गोड का बतासा है यह आजकल इदली मार्केट में और पूचे के सामिगरी दुकान में मिल जाते हैं तो आप इसे इस तरीके से भगवान को भूख लगाने के बाद इस तरीके से आप फलाहारी खीर में डालेंगे तो फिर यह आपका जो खीर है इससे मिल्ठा भी हो जाएगा और यह कोड की वज़ा से बहुती टिश्टी और स्वातिश्ट लगती है तो इस तरीके से यहां मैंने 10 से 12 बतासे को अच्छे से तोड़ करके खीर में डाल दी हूँ और इस टेम पे गैस का फ्लेम ओफ है लेक अब आप देख सकते हैं हमारा बतासा बहुत अच्छे से खेर में मेल्ट हो गई है और इसमें बहुती बढ़िया कलर भी आ गई है तो यहां मैंने इसमें मिठास के लिए गुड़ वाले बतासे का यूज किया है लेकिन अगर आप इसमें चीनी डालना चाते हैं तो आप च आप देख सकते हैं हमारा खीर बनके तयार हो गई है तो हम क्या करेंगे इसमें थोड़े से ड्राइफ फ्रूट कटे हुए डालेगे यहां मैंने इसमें कटा हुआ ही डाला है लेकिन आप चाहें तो इसे घी में फ्राइग करके भी डाल सकते हैं और र्राइफ डालकर हम इ इस तरीके से कटोरी में या फिर प्लेट में सर्फ कर लेंगे और फिर आप इसे फलाहारी वृत में या नवरात में या फिर आप कोई सा भी फास्ट रखते हैं तो उसमें इस खीर को इस तरीके से बना के खा सकते हैं और अब हम इसके उपर थोड़े से और कटे हुए ड्राइफ रूट डालेंगे ड्राइफ रूट आप अपने हिसाब से कम या जादा या जो सा भी आपको ड्राइफ रूट पसंद आप उसमें आड़ कर सकते हैं और अब आप देख सकते हैं खीर का कलर बहुत ही बढ़िया आया है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब और टेश्टी लगती है तो इस तरीके से आप सामा के चावल के वरत में खीर बनाएं और वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब जरूर करें ठाइक्स पूर वाचिंग